Good evening to all. आप सबका विद्या एजुकेशन में स्वागत है। तो अभी तक आप लोग हमारे साथ बायोलॉजी में पढ़ रहे थे। तो बायोलॉजी में हम लोगों ने अब तक क्या-क्या कर लिया, तो उसमें सबसे पहले हम लोग स्टार्ट किए थे आपका सर्कुलेटरी सिस्टम से, परिसंचरण तंत्र से। परिसंचरण तंत्र हो गया, श्वसन तंत्र हो गया हमारा। हम लोग अब अगले सिस्टम की ओर जाएँगे। आज हमारा अगला क्लास स्टार्ट होगा डाइजेस्टिव सिस्टम यानी पाचन तंत्र से। मेरा जो ड्यूटी है वो एम्स गोरखपुर में है आपका। तो हम लोग क्लास को आगे लेकर चलते हैं। आज का जो हमारा नोट्स का वो मैंने देखा है अपलोड नहीं हुआ है, कोई नहीं होगा, वो नोट्स हम खुद से लिखकर वो अपलोड करवा देंगे। उसमें कुछ पॉइंट अगर मिसिंग होगा तो वो आप लोग अलग से ऐड कर लीजिएगा, क्योंकि जो नोट्स हम देंगे उसमें आपका मानकर चलिए जो होगा वो ग्राफ फॉर्म में होगा या टेबुलर फॉर्म में होगा। बाकी जो है आप उसमें थोड़ा बहुत पॉइंट मिसिंग होगा वो ऐड कर लेना। तो हम लोग क्लास को आगे लेकर चलते हैं। गायब नहीं थे, हमारी जो है ड्यूटी रहती है वो क्लास में पहले लास्ट क्लास में बताकर गए थे कि ड्यूटी से फिर फ्री होंगे फिर आपके पास आ जाएँगे। तो हम लोग <clears throat> अभी तक जो भी था अब हम लोग आगे, आगे चलते हैं। जो भी हेल्प के लिए है आप लास्ट में मैसेज कर लीजिएगा, हम आपको अपना ईमेल आईडी दे चुके हैं लास्ट क्लास में, आप उस पर मैसेज कर लीजिए। जो भी प्रॉब्लम है या मेडिकल रिलेटेड जो भी हेल्प चाहिए वो आपको वहाँ रिप्लाई कर दिया जाएगा। ठीक है। तो क्या आप लोगों के पास आवाज वगैरह क्लियर है? एक बार यस या नो बता दीजिए, फिर हम लोग टॉपिक को आगे लेकर चलेंगे। क्या आवाज क्लियर है? चलिए तो हम लोग टॉपिक को अब आगे लेके चलते हैं। अभी तक जो है क्या, <clears throat> अभी तक हम लोग सर्कुलेटरी सिस्टम, रेस्पिरेटरी सिस्टम, ये जो सिस्टम है वो कंप्लीट कर चुके हैं। अब हम लोग टॉपिक को आगे लेकर चलते हैं। आज का जो हमारा क्लास है वो स्टार्ट होगा पाचन तंत्र से। इंग्लिश में उसको कहते हैं हम लोग क्या, डाइजेस्टिव सिस्टम। इसमें मेनली सबको पता है। अब हम लोग इसमें कैसे होगा, क्या होगा उसके बारे में पहले समझेंगे। तो सबसे पहला पॉइंट है डाइजेस्टिव यानी पाचन। पाचन कहते किसको हैं? सबसे बड़ा तो पॉइंट ये है कि पाचन होता क्या है। तो पाचन क्या है, जैसे हम लोग जो खाना खाते हैं आप देखते हो घर पे खाना में थाली है, रोटी है, दाल है, सब्जी है, सब कुछ मिला। तो जो फॉर्म आप देख रहे हो क्या है, हमें आँख से दिख रहा है, मतलब वो कठिन है, जटिल है, यानी कॉम्प्लेक्स फॉर्म है। बेसिकली भोजन से होता क्या है, फूड से हम लोग को मिलता है एनर्जी, ये एटीपी के रूप में। एनर्जी किसको चाहिए? कोशिका को। कोशिका तो हमारे आँख से बिल्कुल नहीं दिखती है, और ये जो भोजन है हमारा, जो हम लोग खाते हैं डेली, ये तो आँख से बिल्कुल दिख रहा है, मतलब ये कॉम्प्लेक्स फॉर्म है। इस फॉर्म में हमारे कोशिका को भोजन ये नहीं चाहिए। तो ये जो कॉम्प्लेक्स फॉर्म होता है भोजन का, उसको सिंपलेस्ट फॉर्म में जो तोड़ा जाता है, यानी जो कॉम्प्लेक्स है यानी जटिल है, उसको सरल भाग में यानी सरल रूप में जब तोड़ा जाता है, in the presence of enzyme और डाइजेस्टिव जूस। अभी ये एंजाइम और डाइजेस्टिव जूस क्या है इसको आप लोग भूल जाइए, ये हम लोग जैसे जैसे टॉपिक इसमें आगे जाएँगे इसमें बताया जाएगा, ठीक है। तो बेसिकली है क्या कि पाचन डाइजेशन होता क्या है, तो भोजन का जो जटिल रूप होता है कॉम्प्लेक्स फॉर्म, उसको आपको सरल रूप में जो तोड़ा जाता है, इस प्रक्रिया को हम लोग पाचन कहते हैं, डाइजेशन कहते हैं। क्यों तोड़ा जाता है? क्योंकि ये सरल रूप में टूटेगा, जिसके बाद ये आपके कोशिका के द्वारा उपयोग किया जाएगा और ऊर्जा का उत्पादन किया जाएगा। तो इस प्रक्रिया को हम लोग क्या कहेंगे? पाचन कहेंगे, ठीक है। जो भी पीडीएफ वगैरह का है हम लास्ट में बात करेंगे इस पे आपसे, बाकी उसमें भी बताएँगे लास्ट में कि पीडीएफ बनाना कैसे है। बाकी अभी हम लोग टॉपिक पे भी चलते हैं, ठीक है। तो हमारा आज का टॉपिक था पाचन तंत्र, उसमें पहला पॉइंट था पाचन। तो पाचन क्या हो गया? जो कॉम्प्लेक्स फॉर्म है उसको सरल फॉर्म यानी सिंपलेस्ट फॉर्म में तोड़ना, इस प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं? पाचन कहते हैं। जैसे जो हम लोग भोजन करते हैं तो उसके अंदर क्या क्या है आपका? कार्बोहाइड्रेट, फिर फैट यानी वसा, प्रोटीन। तो जो हम लोग भोजन कर रहे हैं वो आपका कॉम्प्लेक्स फॉर्म में अंदर जाता है, उसको सरल रूप में तोड़ना, उस प्रक्रिया को पाचन कहेंगे। तो जो कार्बोहाइड्रेट है उसका सरल रूप क्या होगा? तो सभी जानते हैं क्या होगा, हमारा ग्लूकोज होगा। जो फैट होता है यानी वसा, उसका सरल रूप है कुछ नहीं, नाम सेम है, बस फैटी एसिड लगा देना है। और जो प्रोटीन है उसका सरल रूप होता है आपका अमाइनो एसिड।
अभी आपको लग रहा होगा कि ये फैटी एसिड क्या है, अमाइनो एसिड क्या है, तो जब हम लोग आगे अभी पोषण चैप्टर पढ़ेंगे उसमें आपको हम बताएंगे कि जो प्रोटीन है वो छोटे छोटे अमाइनो एसिड के चैन से, मतलब 50 से 100 या उससे अधिक अमाइनो एसिड आपस में जब मिलता है तो हमारा प्रोटीन का निर्माण होता है। उसी प्रकार फैटी एसिड का छोटा छोटा फैटी एसिड आपस में जुड़कर क्या है, वसा का निर्माण करता है। और उसी प्रकार ग्लूकोज, दो ग्लूकोज आपस में जुड़ेगा या फिर ग्लूकोज या फ्रक्टोज जुड़ेगा तो ये क्या बनाएगा आपका, सुक्रोज बनाएगा। फिर और भी ग्लूकोज सब आपस में मिलता है तो लास्ट में आपका स्टार्च बनता है। तो ये सब जो चैप्टर है पोषण में पढ़ेंगे, बस अभी हमारे लिए ये जानना है कि जो कार्बोहाइड्रेट है उसका सिंपलेस्ट फॉर्म क्या है, ग्लूकोज। और जो फैटी एसिड है वसा, मतलब जो फैट है वसा, उसका सिंपलेस्ट फॉर्म क्या है आपका, फैटी एसिड। और प्रोटीन का सिंपलेस्ट फॉर्म अमीनो एसिड। मतलब क्या हो गया कि जो हम रोटी खाएं तो वो क्या हो गया, कार्बोहाइड्रेट कॉम्प्लेक्स फॉर्म। अब रोटी खाएं कॉम्प्लेक्स है तो उसको सिंपल फॉर्म में तोड़ना है, मतलब उसको ग्लूकोज के रूप में तोड़ना है, जिससे कि हमारे शरीर की कोशिका क्या है उसका यूज करके ऑक्सीजन के साथ ऊर्जा का उत्पादन कर सके। तो ग्लूकोज में तोड़े, इस प्रक्रिया को पाचन कह दिए। सिंपलेस्ट इसमें तोड़, तोड़ना है तो यहां तक हमारा क्लियर हुआ। तो अब आप एक बार देखो, जो कार्बोहाइड्रेट है उसका सिंपलेस्ट फॉर्म क्या हुआ, जल्दी से आप लोग बताओ। जो कार्बोहाइड्रेट है उसका सिंपलेस्ट फॉर्म यानी आसान, जो सिंपल सरल जो फॉर्म होता है, सरल रूप, वो कौन सा होगा ये बताओ आप, जल्दी से बताओ। कार्बोहाइड्रेट का सिंपलेस्ट फॉर्म क्या होगा? बिल्कुल सही, अभी हम लोग बताएं कि कार्बोहाइड्रेट का सिंपलेस्ट फॉर्म आपका ग्लूकोज होगा। उसी प्रकार आता है अब हमारा प्रोटीन। प्रोटीन का सिंपलेस्ट फॉर्म क्या होगा? तो प्रोटीन का सिंपलेस्ट फॉर्म अमाइनो एसिड। और फैट का क्या हो जाएगा, फैटी एसिड। यहां तक अभी हम लोग क्या किए, बस एक पॉइंट समझे कि पाचन होता क्या है। अभी हम लोग क्या कर लिए, पाचन के बारे में क्लियर किए। अब हम आगे चलते हैं चैप्टर को लेकर। जो हमारे अंदर, जैसे पहले आप पाचन देखो, जो हमारे अंदर पाचन प्रक्रिया है वो कहां से स्टार्ट होता है? जो हमारे अंदर पाचन प्रक्रिया है वो कहां से स्टार्ट होता है, जल्दी जल्दी बताओ आप लोग, क्योंकि डाइजेस्टिव सिस्टम में बेसिक सभी को पता है, अंदर का डिटेल सिर्फ है कि वो हमको समझाना है। तो बिल्कुल सही, जब भी पाचन स्टार्ट होगा तो हमारे माउथ से, मुख से स्टार्ट होगा, जैसा कि आप इसमें देख पा रहे हो।
अभी आप देखना मुंह से खाएगा फिर नीचे जाएगा। अभी आप फिर से देखो, मुंह में गया, खाया चबाया, नीचे आया, पेट में आया, पाचन हुआ, फिर यहां से बाहर आ गया। ठीक है, तो ये जो पूरा प्रक्रिया है इसको हम लोग डाइजेस्टिव सिस्टम कहते हैं। तो जो पाचन है वो हमारे मुख से स्टार्ट होता है। तो मुख में क्या होता है, हम लोग भोजन को अंदर लेते हैं, यानी इंजेशन, अंदर ले रहे हैं ना, और इसको हिंदी में हम लोग क्या कहते हैं, अंतर्ग्रहण, भोजन को अंदर लेना। तो स्टार्ट होगा भोजन को अंदर लेने से, और एंड खत्म कब होगा, जब जो वेस्ट है वो हमारे शरीर से बाहर आएगा, इजेशन। ठीक है, तो जो पाचन है, डाइजेस्टिव सिस्टम, उसमें आपका टोटल पांच प्रक्रिया होता है। पाचन के अंदर आपका पांच प्रक्रिया है, ठीक है। पहला स्टार्ट कहां से होता है कि हम भोजन अंदर लेंगे, यानी इंजेशन। पहले क्या हुआ, इंजेशन, भोजन अंदर लिए, अंतर्ग्रहण। अंदर लेने के बाद क्या होगा, भोजन का पाचन होगा, यानी डाइजेशन। पाचन होने के बाद भोजन से क्या होगा, भोजन के, भोजन जो है वो सिंपलेस्ट फॉर्म में टूट गया, तो ग्लूकोज है, फैटी एसिड है, अमीनो एसिड है, मिनरल्स है, विटामिन, उसका क्या होगा, अवशोषण, एब्जॉर्प्शन। अवशोषण होने के बाद क्या होगा, वो शरीर, जैसे अवशोषण तो पे थी आपका छोटी आंत बड़ी आंत में हो रहा है, बाकी शरीर इतना बड़ा है, आंत वगैरह आपका पेट में है, तो शरीर के विभिन्न भागों में भेजना है, यानी स्वांगीकरण, एसिमिलेशन। लास्ट में जो वेस्ट बच गया, मल परित्याग, उसको बाहर निकालना, इजेशन। ये हो गया आपका पाचन का प्रक्रिया। इसको रटना बिल्कुल नहीं है कि क्या क्या होता है, नॉर्मल सब कॉन्सेप्ट आपको समझते चलना है, ठीक है। पाचन में पांच प्रक्रिया ये बस है याद करना। कहां से स्टार्ट, तो भोजन हम अंदर लिए, यानी इंजेशन। अंदर लेने के बाद क्या होता है, पेट में भोजन का पाचन, यानी डाइजेशन। अंदर लिए, पचा लिए, पचाने के बाद क्या, उससे जो भी हमारे काम लायक है उसका क्या होगा, अवशोषण, एब्जॉर्प्शन, शोषण हो गया। शोषण करने के बाद क्या है, अकेले थोड़ी रखना है, सबको देना है शरीर में, तो एसिमिलेशन, स्वांगीकरण, सबको दिए, और बाकी जो वेस्ट है वो बाहर निकालना है, मल परित्याग, यानी इजेशन, यानी बाहर निकालना। क्या यहां तक जो पाचन का प्रक्रिया है ये आपको क्लियर है? एक बार जल्दी से बताइए। जो पाचन का प्रक्रिया है वो पांच प्रकार का है, ये आपको क्लियर है?
चलिए हम इसको एक बार और समझेंगे, ठीक है। अभी हम भूल जाते हैं कि क्या क्या बताएँ, ठीक है। अब आज का क्लास मेनली हेल्प आप लोग करेंगे। पाचन तंत्र, डाइजेस्टिव सिस्टम स्टार्ट कहाँ से होता है ये बताइए। जो पाचन तंत्र है वो हमारा स्टार्ट कहाँ से होता है? मुख से। ठीक है, बिल्कुल सही जवाब। कि जो पाचन तंत्र है वो हमारा मुख से स्टार्ट होता है, तो उससे पहले आ गया हमारा फूड, यानी भोजन या खाना। ठीक है। अब जो भोजन या खाना है इसको हम लोग अपने मुख के अंदर लिए, मुख के अंदर लिए यानी इंजेशन, अंदर लिए अंतर्ग्रहण। तो पहला प्रक्रिया क्या हो गया हमारा? इंजेशन। अभी मुख के अंदर क्या क्या है उतना हम नहीं चलेंगे, अभी सिर्फ क्या है प्रक्रिया समझ रहे हैं। पहला प्रक्रिया, कोई भी भोजन है उसको मुख के अंदर लेना, यानी पहला हो गया हमारा इंजेशन। इंजेशन के बाद क्या होता है? अब कोई भी भोजन है हम खाएँगे, खाने के बाद क्या होगा? उसका पाचन होगा। तो जो दूसरा प्रक्रिया हो गया वो हो गया हमारा पाचन, इंग्लिश में इसको कहेंगे डाइजेशन। ठीक है। अब जब हम भोजन जो है मुख में लेते हैं तो मुख में लेके क्या करते हैं? उसको निगलते हैं। निगलने के बाद वो कहाँ जाएगा? ग्रास नली यानी इसोफेगस में जाएगा। तो मुख के बाद भोजन कहाँ जाएगा आपका? ग्रास नली या आहा, कहीं कहीं आपको आहार नाल भी लिखा हुआ मिलेगा, तो कंफ्यूज नहीं होना है। इसोफेगस इंग्लिश में कहते हैं। कहीं आपको इसोफेगस ओ से स्टार्ट मिलेगा, कहीं ई से स्टार्ट मिलेगा, इसलिए नाम से भी कंफ्यूज नहीं होना है। तो भोजन क्या है हमारा मुख से अंदर गया, गले से ग्रास नली यानी आहार नाल से अंदर जाएगा। आहार नाल के बाद कहाँ जाता है भोजन, जल्दी बताइए। जब हम भोजन करते हैं, मुँह में लेने के बाद निगलते हैं, तो आहार नाल से होते हुए भोजन कहाँ जाता है? बिल्कुल सही, पेट में जाता है यानी आमाशय, स्टोमक। ठीक है, यहाँ तक क्लियर। यानी भोजन मुख में लिए, मुख से ग्रास नली आहार नाल से होते हुए हमारे आमाशय यानी स्टोमक में गया। स्टोमक के बाद कहाँ जाएगा? तो ये आपका जाएगा छोटी आंत, स्मॉल इंटेस्टाइन।
ठीक है, तो अभी तक क्या हुआ कि हमारा जो भोजन है, पहला प्रक्रिया हो गया, दूसरा डाइजेशन स्टार्ट हुआ। डाइजेशन जो आपका स्टार्ट होता है वो आपका मुख से ही स्टार्ट होता है। मुख में जो है आपका बेसिकली डाइजेशन आपका कार्बोहाइड्रेट का स्टार्ट होता है, वही हम लोग थोड़े देर में अभी आगे क्लास में आएगा। मुख के बाद ग्रास नली, ग्रास नली के बाद अमाशय, जब पेट में जाता है तो अभी के लिए बस बता दे रहे हैं कि पेट के अंदर आपका इंजाइम होता है रेनिन, पेप्सिन और डाइल्यूटेड HCl, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। जो हमारा पेट है, अमाशय होता है, उसके अंदर रेनिन, पेप्सिन और डाइल्यूटेड HCl ये एंजाइम उपस्थित होता है। ये डिटेल अभी स्टोमक में आएगा, ठीक है। तो अमाशय में क्या होता है, भोजन का पाचन होता है। उसके बाद अंतिम रूप से जो भोजन का पाचन होता है वो आपका छोटी आंत में होता है। अब क्या है, भोजन का पाचन हो गया, अब जो रोटी खाए हम लोग पच करके ग्लूकोज में टूट गया, तो ग्लूकोज का अब क्या होगा, अवशोषण। तो जो अवशोषण होना है छोटी आंत, जो छोटी आंत है इसी से आपका क्या होगा, अवशोषण, यानी एब्जॉर्प्शन। एब्जॉर्प्शन किससे होगा, तो ये आपका कोशिका के द्वारा होगा। उसमें actually cilia and villi present होता है। तो अभी बस समझे कि छोटी आंत से क्या होता है, अवशोषण, ग्लूकोज एब्जॉर्ब होगा कोशिका के द्वारा। फिर यहाँ पे क्या होगा, आपका रक्त ब्लड वेसल्स उपस्थित है, जो कि क्या करेगा, आपका जो ग्लूकोज है उसको शरीर के विभिन्न अंगों पे ले जाएगा। इसी प्रक्रिया को हम लोग कहते हैं क्या, एसिमिलेशन। चौथा हो गया एसिमिलेशन। उसके बाद जो वेस्ट बच गया वो शरीर से बाहर हो जाएगा, इजेशन, मल परित्याग। तो बेसिकली ये जो है आपका यही पांच प्रक्रिया है कि मुख से हम भोजन लेंगे, अंदर जाएगा, ग्रास नली या आहार नाल से होते हुए पेट में जाएगा। सेकेंड प्रक्रिया यानी पाचन स्टार्ट हो गया। पाचन जो है अंतिम रूप से आपका छोटी आंत में पाचन होता है। जब पाचन हो गया, टूट गया आसान में, तो क्या होगा, अब उसका अवशोषण, यानी ये हो गया चौथा, तीसरा प्रक्रिया अवशोषण। अवशोषण जब होगा तो शरीर के विभिन्न अंगों पे जाए, जाएगा, उसको कहते हैं एसिमिलेशन या हिंदी में स्वांगीकरण। उसके बाद जो भी बाहर वेस्ट बच गया उसको निकाल देंगे, मल परित्याग। ये पांच प्रोसेस है आपका पाचन तंत्र का। यहां तक क्लियर है? जल्दी से बोलिए।
भोजन अग्न्याशय यानी पेनक्रियाज से नहीं जाता है। दो ग्लैंड है, पेनक्रियाज और लीवर। ये आपका पाचन में हेल्प करता है, वहाँ से भोजन नहीं जाता है। अभी टॉपिक तो अभी स्टार्ट ही हुआ है ना, अभी खत्म तो होने दीजिए, उसके बाद आपका जो डाउट है वो क्लियर होगा। बाकी जो पानी का है, पानी का जो एब्जॉर्प्शन है वो आपका लार्ज इंटेस्टाइन से होगा। जब वो वहाँ आएँगे आपको अच्छे से सब क्लियर होगा। तो यहाँ छोटी आंत से अवशोषण हो गया तो बाकी जो वेस्ट है वो बड़ी आंत से होते हुए ही बाहर आएगा, एनस के थ्रू। लेकिन अभी हम क्या प्रोसेस समझ रहे हैं कि पाँच प्रक्रिया है वो कहाँ से कहाँ स्टार्ट होता है। तो पहला इंजेशन जो है वो हमारा मुख से स्टार्ट होता है, फिर पाचन हमारा पेट में होता है, और अंतिम रूप से जो पाचन है वो छोटी आंत में होता है। पाचन हो गया, पाचन के बाद क्या है, उसका अवशोषण करना है। तो एब्जॉर्प्शन कहाँ से स्टार्ट होगा? छोटी आंत से ही स्टार्ट होगा। उसके बाद वो शरीर के विभिन्न अंगों में जाएगा, यानी एसिमिलेशन। बाकी जो वेस्ट बचा उसको हम लोग बाहर निकालेंगे, यानी इजेशन। ठीक है। अब देखिए एक दो पॉइंट हम आपको यहाँ पे ही क्लियर करते हैं कि जैसे जो हमारा ग्रास नली है, आहार नाल, जिसको इंग्लिश में इसोफेगस कहते हैं, ठीक है, इसके अंदर एक मूवमेंट पाया जाता है जिसको हम लोग कहते हैं हिंदी में क्रमाकुचन, इंग्लिश में पेरिस्टालसिस। ठीक है, अब ये पॉइंट याद रखना है क्योंकि इसोफेगस हम आपको यहीं पे बता दें, सबसे छोटा है। ठीक है, इसोफेगस के अंदर एक प्रक्रिया मूवमेंट पाया जाता है जिसको हम लोग क्या कहते हैं, क्रमाकुचन, इंग्लिश में पेरिस्टालसिस। अब ये पेरिस्टालसिस मूवमेंट क्या होता है कि जैसे मान लो कि ये आपका आहार नाल हो गया, इसके अंदर ये हमारा भोजन आ गया, खाए निगले तो भोजन आ गया। अब जो ये भोजन है वो नीचे खुद से नहीं जाएगा। अब आप बोलोगे कि ये भोजन नीचे कैसे जा रहा है, पहले ये आप बताओ। आपके अकॉर्डिंग जब हम भोजन खाए निगल लिए तो ऊपर फिर हमारे जो आहार नाल से पेट में भोजन किस वजह से जा रहा है, ये आप जल्दी से बताओ। जो आहार नाल है उससे भोजन हमारे पेट में किस वजह से जाता है? एक लोग कह रहे हैं ग्रेविटी, क्या ग्रेविटी की वजह से जाएगा भोजन? आपको अभी हम खड़े हैं, खा रहे हैं, निगल गए तो नीचे चला गया। अब वही हम लेट के अगर खा रहे हैं तो ऐसा तो नहीं कि लेट के खाएँगे तो वो पेट में नहीं जाएगा, पेट में भी जाएगा ही ना, वो ग्रेविटी तो वहाँ काम नहीं आएगा। इसलिए ग्रेविटी के वजह से भोजन हमारे मुख से पेट में नहीं जाता है। वो जो जाता है उस मूवमेंट को कहते हैं पेरिस्टालसिस मूवमेंट, क्रमाकुचन। अब इसमें होता क्या है कि जब हम फ़ूड निगलते हैं तो आपका क्या हो गया, आहार नाल में आया, तो अब क्या होगा कि आहार नाल का ऊपर का जो मसल्स है ये आपस में सिकुड़ेगा, इसमें संकुचन होगा, कॉन्ट्रैक्शन होगा। हार्ट वाले चैप्टर में आपको याद होगा बोतल पे हम बताए थे कि जब कॉन्ट्रैक्शन हुआ था तो क्या हुआ था, पानी बाहर आया था ना। तो उसी प्रकार अब क्या होगा, इसमें कॉन्ट्रैक्शन होगा, ये सिकुड़ेगा। जब ये सिकुड़ेगा तो क्या होगा, भोजन हमारा धीरे धीरे नीचे घिसकेगा, ऊपर से सिकुड़ेगा, नीचे फैलेगा, फिर भोजन नीचे आएगा, फिर ऊपर का वो जो सिकुड़ा था वो रिलैक्स होके उसके नीचे वाला पार्ट फिर आप सिकुड़ेगा। यानी कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन, आपस में संकुचन परिसंचरण, कॉन्ट्रैक्ट होगा, उसके बाद फैलेगा। इस जो मूवमेंट है धीरे धीरे भोजन ऊपर से नीचे आएगा। तो इसी प्रक्रिया को हम लोग कहते हैं पेरिस्टालसिस यानी क्रमाकुचन। क्या ये क्लियर है आप लोग का, जल्दी बताइए। क्या ये क्लियर है, जल्दी से बताइए। क्रमाकुचन पेरिस्टालसिस मूवमेंट क्या होता है, ये क्लियर हो गया? चलिए ठीक है। अब देखिए एक दो पॉइंट और। जो भोजन जब हम लोग खाते हैं मुख में जाता है तो आप देखते हो कि मुख में लार आता है, सलाइवा। तो मुख में जब हम भोजन लिए चबाते हैं, थोड़े देर चबाने के बाद आप जब भोजन को बाहर निकालोगे मुख से तो आप देखोगे कि जो जिस रूप में हम लिए थे वो आपका उस रूप में भोजन नहीं मिलता है। थोड़ा आपका सेमी सॉलिड, थोड़ा गीला सूखा उस टाइप का फॉर्म में मिलता है, उसको हम लोग सेमी सॉलिड कहते हैं। ठीक है। तो जो भोजन है हमारे मुख के अंदर सलाइवा के साथ जब भोजन मिल जाता है तो उस टर्म को हम लोग कहते हैं बोलस। ठीक है, टर्म है एक हमारा बोलस। बोलस क्या होता है? भोजन प्लस सलाइवा यानी लार।
जब भोजन लार में मिल जाता है तो आप देखते हो कि सेमी सॉलिड हल्का गीला चिपचिपा सा हो जाता है, तो उसी को हम लोग कहते हैं बोलस। यानी जब भोजन हमारे मुख के अंदर है चबाने के बाद, तो उसको हम लोग कहते हैं बोलस। और वही भोजन अगर हमारे अमाशय में पहुँच जाता है तो उस टर्म को वहाँ पे कहते हैं काइम। ठीक है, इंग्लिश हिंदी दोनों सेम है। जब भोजन चबाने के बाद हमारे पेट में जाता है तो उस टर्म को हम लोग कहते हैं काइम। और जब भोजन हमारे मुख में ही रहता है, सलाइवा से यानी लार से मिल जाता है, तो उस भोजन को हम लोग कहते हैं बोलस। सेमी सॉलिड यानी कह सकते हैं आपका थोड़ा द्रव्य यानी थोड़ा ठोस। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है? अब क्लियर है लाइट? चलिए यहाँ, अगर यहाँ तक क्लियर है तो जल्दी बताइए, फिर हम लोग आगे चलते हैं। अब क्या यहाँ तक आप सबका बोलस क्या है, काइम क्या है, पाँच प्रक्रिया जो हो गए, ingestion, digestion, absorption, assimilation and egestion, clear? चलिए अब आगे चलते हैं। अभी तक क्या हम लोग देखें कि हमारा जो डाइजेस्टिव सिस्टम यानी पाचन तंत्र है वो कहाँ से स्टार्ट हुआ था? मुख से। अब मुख जो है हमारा माउथ, अब माउथ में क्या है, माउथ के बाद अंदर आप मुँह खोलो, खाली जगह मिलता है, उसको हम लोग कहते हैं बकल कैविटी। उसको क्या कहते हैं? Buccal cavity. अब रटना तो कुछ है नहीं कि हम जो पाचन तंत्र है हमारे मुँह से स्टार्ट होता है, मुँह के अंदर खाली जगह, उसको हम लोग क्या कहेंगे? ठीक है, अब देखिए, अब मुख के बाद अंदर जो खाली जगह है उसको कहते हैं बकल कैविटी। बकल कैविटी के अंदर क्या क्या है? तो बकल कैविटी के अंदर आपका क्या क्या है, आगे से चलिए, दांत यानी टीथ, दांत के अंदर जीभ यानी टंग, ऊपर में जो होता है हमारे मुख का ऊपर का यानी रूफ, छत जो कहते हैं, उसको कहते हैं हम लोग पैलेट यानी तालू। ठीक है, हमारे मुँह के अंदर क्या क्या है, जो नीचे है यानी बेस जिसको कहते हैं, सतह जो बना रहा है वो क्या है, जीभ बनाया, मुख के बाहर कैविटी में दांत हो गया, और ऊपर का जो रूफ है वो क्या हो गया आपका तालू। अब तालू दो प्रकार का, वो भी हम लोग आगे चलेंगे। ठीक है, अब तालू से हो क्या गया कि भोजन है, आपको बस इसको रिलेट करना है कि भोजन मुंह में गया, मुंह के बाद बकल कैविटी से फिर इसोफेगस, आहार नाल, आपका ये आ गया आहार नाल। आहार नाल से कहाँ जाएगा? पेट में। पेट का भी जो पार्ट है वो हम आगे वही क्लियर ही कर लेंगे आगे। फिर पेट के बाद आंत में, आंत जो होता है वो दो टाइप का होता है, छोटी आंत और बड़ी आंत। तो पहले छोटी आंत में जाएगा यानी स्मॉल इंटेस्टाइन। ये भी तीन टाइप का होता है, ड्यूडेनम, जेजुनम, इलियम। जब छोटी आंत पढ़ेंगे उसमें आएगा। फिर लार्ज इंटेस्टाइन, उसके बाद लास्ट रूप से आपका एनस यानी उससे बाहर आ जाएगा। तो बेसिकली रटना कुछ नहीं है, जो हमारा पाचन तंत्र मुंह से स्टार्ट होगा, माउथ, फिर बकल कैविटी, अंदर कैविटी है, उसके बाद इसोफेगस से पेट, फिर छोटी आंत, बड़ी आंत, एनस बाहर। ये है हमारा पाचन तंत्र का अंग। अब जो हो जा होता है पाचन तंत्र, वो सिर्फ अंग के थ्रू ही नहीं होता है, उसके साथ आपका एक डाइजेस्टिव ग्लैंड यानी जो पाचन ग्रंथि होता है वो भी उपस्थित होता है। जैसे आपका गैस्ट्रिक ग्लैंड, ये आपका पेट में उपस्थित होगा। इंटेस्टाइनल ग्लैंड के पास आपका दो इंटेस्टाइनल ग्लैंड हुआ, फिर एसोसिएटेड में सलाइवरी ग्लैंड, लीवर, पेनक्रियाज, उतना नहीं रटना है, बस आपको हम इसको शॉर्ट में अगर बताएं तो शॉर्ट में क्या है आपको, बस यही है आपका पाचन तंत्र। अब देखिए इसमें साथ साथ हम आपको बताते हैं नोट्स कैसे बनाना है, ठीक है। आपको पाचन तंत्र में आप ऐसे एक रफ डायग्राम बनाइएगा। स्टार्ट कहाँ से होता है, तो हमारा माउथ यानी मुख से, ठीक है। अब मुख में क्या क्या है, आपको बस कॉमन लेके चलना है। मुख में क्या है, बाहर में हमारा होठ है, लिप्स, यानी मुख के बाहर में क्या हो गया, लिप्स हो गए। और लिप्स कितने हैं, ये तो रटना भी नहीं, लिप्स कितने हैं, दो, एक ऊपर एक नीचे, यानी दो इन नंबर, ठीक है। अब लिप्स जो है हमारा वो मूवेबल है या इमूवेबल, यानी जो होठ होठ है हमारे वो घूमने वाला है या बिना घूमने वाला, ये बताइए आप लोग। जो हमारा होठ है वो घूमने वाला है या बिना घूमने वाला, हिलता है या नहीं हिलता है?
बोर्ड का कलर ग्रीन आज तो नहीं हो पाएगा क्योंकि जो फिगर अपलोडेड है वो हट जाएगा फिर आपका। मूवेबल है, यानी ये हो गया आपका मूवेबल, ठीक है। अब देखिए हम लोग आगे से पहले चलते हैं टॉपिक। फिर जो माउथ है, माउथ में क्या है, बाहर में लिप्स है जो कैसा है, मूवेबल है, यानी घूमने वाला। और दो इन नंबर, यानी संख्या कितना है, दो है। अब जो मुख है हमारा अंदर खुलता है, बकल कैविटी, मुख गुहा। कैविटी को हिंदी में गुहा कहते हैं, मुख गुहा। कैविटी के अंदर क्या क्या है वो आपको ही बताना है। आगे से चलेंगे दांत, दांत के अंदर जीभ, और ऊपर फिर बताया आपको तालू। तो अब हम लोग क्या है, उल्टा चलते हैं, पहले तालू क्लियर करेंगे, फिर जीभ, फिर दांत। आप सब लोग हो सुबह सुबह ब्रश करते हुए कभी भी आप ऐनक के सामने जाना, अपना मुंह खोलना। जब बड़ा मुंह खोलोगे तो हो, आप देखोगे मुंह के आगे साइड में यहाँ पे टच करना है, तो ये क्या है, हार्ड होता है, कठोर फील होगा। तो नाम से ही है, आगे के साइड में जो हमारा मुख है उसके आगे में जो कठोर है यानी हार्ड, क्या है, तालू यानी पैलेट, हार्ड पैलेट, हिंदी में कहेंगे कठोर तालू। नाम के लिए रटना नहीं है, क्यों नाम पड़ा, क्योंकि ऊपर में आप मुंह में टच करो यहाँ हार्ड होता है तो यानी कठोर, क्या है, पैलेट है, तो कठोर तालू। अब इसमें आप देखोगे क्या कि ये रफ होता है यानी खुरदरा होता है। आप मुंह में टच करोगे कहीं कहीं गड्ढा मिलेगा, लाइनिंग जैसा दिखेगा। तो कठोर तालू आपका खुरदरा यानी रफ होता है। फिर कठोर तालू का जब आप अंदर जाओगे और अंदर में आप देखोगे तो वहां सॉफ्ट मिलेगा। अंदर थोड़ा और जाओगे तो सॉफ्ट यानी सॉफ्ट यानी मुलायम, क्या है, पैलेट यानी तालू। तो उसका नाम क्या पड़ गया, हार्ड के अंदर सॉफ्ट पैलेट, ठीक है। अब आप मुख जब खोलोगे तो आप देखोगे बीच में एक लटका हुआ संरचना मिलता है। आप कस के हवा फेंकोगे तो वो थोड़ा बाहर की ओर हिलता है, और सर्दी जुकाम होगा तो आप देखोगे उसका साइज बढ़ जाता है। उसी का नाम होता है हमारा उव्यूला। उव्यूला बेसिकली है क्या आपका, अभी क्या है, हम सामने से देख रहे हैं, ऐसे मुंह खोले तो सामने से देख रहे हैं। अब क्या हम आपको साइड व्यू दिखाएंगे, ऐसे कट के साइड से अब आप देखोगे तो क्या होता है कि ये होता है आपका।
आगे का जो संरचना है ये हो जाता है आपका क्या, हार्ड पैलेट, कठोर तालु। उसके बाद पीछे का जो संरचना है ये होता है सॉफ्ट पैलेट। उसी सॉफ्ट पैलेट से एक पतला सा उंगली नुमा संरचना, फिंगर लाइक स्ट्रक्चर लटका हुआ रहता है, इसी का नाम होता है आपका उव्यूला। क्लियर है? तो ये हो गया हमारा क्या, पैलेट। पैलेट कितने टाइप के? दो टाइप के। उव्यूला को हिंदी में उव्यूला ही बोलते हैं। पैलेट दो टाइप के, हार्ड पैलेट यानी कठोर तालु और सॉफ्ट पैलेट यानी मुलायम तालु। और मुलायम तालु का ही एक्स्ट्रा पार्ट जो उंगली नुमा संरचना होता है उसी को हम लोग कहते हैं उव्यूला। बाकी आप मुख में देखोगे तो साइड में ये हो गया हमारा टॉन्सिल, और बाकी नीचे जो बेस होता है ये हमारा हो गया जीभ। ठीक है। तो आपको अभी बता रहे थे कि जो हमारा जो मुख गुहा है उसमें क्या है, ऊपर का जो पैलेट है, रूफ कंप्लीट हो गया। अब हम लोग पहले चलते हैं बेस, रूफ खत्म, बेस पे चलते हैं यानी नीचे जीभ। अब जीभ क्या है, पहले तो ये बताओ कि जीभ है क्या, मसल्स है, टीस, जीभ जो है आपका वो मांसपेशियाँ है या ऊतक है या कोशिका है, क्या है आपके अकॉर्डिंग? जो हमारा जीभ है वो क्या है, मांसपेशियाँ है, ऊतक है या कोशिका है सिर्फ? तो बिल्कुल सही जवाब, जो हमारा जीभ है वो एक प्रकार का मसल है यानी मांसपेशियाँ हैं। ठीक है। अब देखिए दो टर्म हम आप टॉन्सिल के बारे में अभी आएगा, अभी फिर से बताएँगे उसको, टेंशन नहीं लो आप। अब जीभ के बारे में देखो दो टर्म है, एक होता है एंटीरियर, एक होता है पोस्टीरियर। जो हम जैसे नॉर्मल खड़ा है तो जो हमारे आगे साइड है, ये आँख वगैरह जो भी है, ये आगे का एंटीरियर यानी आगे साइड होता है, फ्रंट साइड। एंटीरियर हो गया आपका फ्रंट साइड, और पोस्टीरियर हो गया आपका बैक साइड। ठीक है। अब आप बताएँगे कि जो हमारा जीभ है वो एंटीरियर आगे साइड से जुड़ा हुआ है या फ्री है? जो हमारा जीभ है वो आगे साइड से यानी एंटीरियर साइड से जुड़ा हुआ है या फ्री है, जल्दी बताइए। हमारा जीभ आगे साइड से क्या है, फ्री है या जुड़ा हुआ है? फ्री है, बिल्कुल सही। यानी कि जो टंग है वो एंटीरियर साइड से फ्री है। आप खुद चेक कर लो, जीभ निकालो, घूम रहा है, मतलब फ्री है, कहीं भी जा सकता है। और जो जीभ है पोस्टीरियर साइड यानी पीछे साइड से, वो फ्री है या जुड़ा हुआ, जल्दी बताइए। जो हमारा जीभ है पोस्टीरियर यानी पीछे, पीछे साइड से जीभ फ्री है या जुड़ा हुआ है?
जुड़ा हुआ, बिल्कुल सही। तो आज का क्लास में मैक्सिमम सवाल का जवाब आप ही लोग दे रहे हैं। तो जो जीभ है एंटीरियर साइड से फ्री है, पीछे वाले साइड से क्या है वो आपका जुड़ा हुआ है। और किससे जुड़ा हुआ है? तो आपको याद होगा एक हड्डी का नाम बताए थे, आप ही बताइए हड्डी। जो हमारा जीभ है वो पीछे साइड में किस हड्डी से जुड़ा हुआ है? जो हमारा जीभ है वो हमारे मुख में पीछे साइड में किस हड्डी से जुड़ा हुआ है? बिल्कुल सही जवाब, हायोइड बोन। आपको हम बताए थे कि हमारे एक्सियल स्केलेटन में ही बताए थे एक सिंगल हड्डी पाया जाता है हायोइड बोन। उसके ऊपर से बताया था कि जीभ पार होता है। तो जो हमारा जीभ है वो पोस्टीरियर यानी पीछे साइड से हायोइड हड्डी से जुड़ा हुआ होता है, और आगे साइड से जीभ क्या है वो फ्री है। यहाँ तक क्लियर? आप बताइए कि जो जीभ है उसका फंक्शन क्या है, कार्य। हमारे जो हड्डी है, मतलब सॉरी जो जीभ है, टंग, उसका कार्य क्या है? कार्य बताइए आप लोग। एक तो सही बता रहे, टेस्ट बताना, टेस्ट करना, यानी जीभ से हमें टेस्ट पता चलता है। एक और कार्य बताइए, जीभ का और एक कार्य क्या है? स्वाद चखना, टेस्ट करना, वो ठीक है, दूसरा कार्य क्या होगा हमारे जीभ का? जल्दी से बताइए, हमारे जीभ का दूसरा कार्य क्या है? पहला तो कोई भी बता देगा, टेस्ट पता चल रहा है, दूसरा कार्य बताइए। बिल्कुल सही, सलाइवा बोले हैं, सही है। सलाइवा को फूड से मिलाना। अब आप जीभ हटा, आप नॉर्मली जब खाते हो तो आप देखते होगे, बोलने में भी है, भोजन को सलाइवा से मिलाने में भी आप चबाते हो देखते हो जीभ से भोजन इधर उधर हम लोग करते रहते हैं। तो जीभ का कार्य क्या हो गया? एक टेस्ट लेना, बोलने में हेल्प करता है। तीसरा हो गया भोजन को सलाइवा से मिलाना। तो ये हो सब हो गया क्या हमारे जीभ का कार्य। अब जो है क्या, अब जीभ का फोटो, ये स्ट्रक्चर हो गया हमारा जीभ का। ये जो पार्ट है आपका, ये है पीछे वाला पार्ट यानी पोस्टीरियर पार्ट। तो ये क्या हो गया? जुड़ने में, सेल्फी लेने में, वो तो अब तो हो गया ना, पहले मेन जीभ का वो काम नहीं है, वो वेस्ट काम है, ठीक है।
तो जो हमारा जीभ है, ये आप फोटो आप समझो, पीछे हो गया ये पोस्टीरियर, ये जुड़ा हुआ है, आगे का हो गया ये एंटीरियर, आगे का पार्ट ये जो है आपका ये क्या है, फ्री है। अब आप इस जीभ पे देखो, ये छोटा छोटा आप देखते हो, होगे स्ट्रक्चर, छोटा छोटा संरचना पाया जाता है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, पैपिले कहते हैं। इंग्लिश हिंदी टर्म दोनों सेम है, ठीक है। हमारे अब नॉर्मल नहीं भी फोटो आप घर पे जाना, ऐनक के सामने अपना जीभ निकालना, आप देखोगे उसमें छोटा छोटा स्ट्रक्चर पाया जाएगा, उसी को हम लोग पैपिले कहते हैं। और इसमें क्या होता है, इसमें आपका टेस्ट बड उपस्थित होता है। जो पैपिले है उसी में आपका टेस्ट बड उपस्थित होता है, यानी जो स्वाद बताता है वो बड जो है वो उपस्थित होता है। अब देखिए आप जो हमारा जीभ है, ठीक है, आगे साइड अब टेस्ट मेनली जो क्या क्या जानना है, स्वीट यानी मीठा, कड़वा, खट्टा, नमकीन। तो जो हमारा जीभ है, पहले हम नॉर्मल बता रहे हैं, फिर इसका ट्रिक भी बताएँगे कैसे होगा। जीभ के आगे साइड में ये जो होता है ये स्वीट होता है, यानी मीठा हो गया। जीभ के आगे साइड में स्वीट मीठा, और जीभ के एकदम पीछे साइड में बीटर यानी कड़वा। ठीक है, जीभ के आगे साइड में स्वीट मीठा, सबसे पीछे साइड में बीटर यानी कड़वा। और जो हमारा जीभ है इसके साइड में कड़वा के आगे खट्टा, जिसको इंग्लिश में सॉर कहते हैं। और बाकी ये जो पार्ट बचा आपका, ये हो गया हमारा नमकीन, सॉल्टी। ठीक है, अब देखिए इसको रटना नहीं है, कैसे याद रखना है कि जीभ में कौन सा टेस्ट कहाँ होता है। कोई भी इंसान आपसे पहली बार मिला तो आप उससे क्या करते हैं, मीठे से, प्यार से मीठे मीठे बोल बोलते हैं। यानी आगे पहला बार मिला आगे से, तो आगे से क्या है, हम लोग पहले मीठा मीठा बोलते हैं। फिर अब धीरे धीरे कितना बोले, बार बार मीठा बोल रहे हैं, अब वो पकाना स्टार्ट कर दिया तो थोड़ा सा नमकीन, थोड़ा गुस्सा आने लगता है। मीठा से फिर थोड़ा सा नमकीन होंगे, उससे और होगा तो थोड़ा खट्टा होंगे। और जब लास्ट गुस्सा आ गया एकदम लास्ट, यानी कड़वा, कड़वा कब बोलेंगे लास्ट में, यानी जो हमारा जीभ है उसके आगे हम लोग शुरू में मीठा देंगे, सबसे लास्ट में एकदम कड़वा देंगे। ये तो क्लियर हो गया कि आगे स्वीट, सबसे पीछे बीटर कड़वा, ये दो क्लियर। अब कड़वा किसी को बोलने से पहले इंसान थोड़ा खट्टा भी बोलता है, पहले टोनियाएगा, ऐसे ही थोड़ी बोल देंगे कि चल भाग यहाँ से, ये वो, पहले टोनियाएगा कि भाई आजकल के लोग टाइम पास करते, ऐसे करते, वो एक टोन मारोगे, यानी खट्टा बोली बोल रहे हैं तो कड़वा से पहले खट्टा बोलेंगे, यानी टोनियाएँगे। उससे पहले क्या, फिर क्या हो गया, थोड़ा नमकीन सॉल्टी स्टार्ट होगा। तो ये हो गया हमारा टेस्ट बड कि आगे स्वीट, फिर पीछे सॉल्टी, उसके पीछे सॉर, सबसे पीछे कड़वा। क्या यहाँ तक आपका टेस्ट बड क्लियर हो गया? जल्दी बताइए। ये जो टेस्ट बड कौन सा टेस्ट स्वाद के लिए कहाँ है, अगर क्वेश्चन आएगा इससे तो आप लोग से बन जाएगा, जल्दी से बताइए। चलिए बिल्कुल क्लियर। आप देखिए हम लोग आगे चलते हैं। अभी तक क्या है, मुख गुहा पढ़ रहे थे, ऊपर का पढ़ लिया तालू, नीचे का पढ़ लिया टंग। अब आगे का क्या है, दांत। अब देखो आप दांत के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट, टीथ, दांत। अब आप देखोगे जो हमारा अभी पहले समझाते हैं, ठीक है, जबड़ा। जबड़ा आप देखोगे दो पार्ट में है, ऊपर और नीचे, अपर जॉ और लोअर जॉ। ऊपर का जबड़ा यानी अपर जॉ, नीचे का जबड़ा यानी लोअर जॉ, ठीक है। अभी ये फोटो है, अभी हम अगले स्लाइड पे ही चलते हैं। ये सारा आ गया हमारा दांत। अब देखिए जो दांत है पहले उसका एनाटॉमी समझते हैं, ठीक है। अब आप दांत देखोगे, आप नॉर्मल जब आप मुंह खोलोगे तो क्या है कि दांत का कुछ पार्ट ऊपर दिखता है, कुछ पार्ट हमारा जो मसूड़ा है गम्स उसके अंदर है। ऐसा है या नहीं आप लोग का ये बताइए पहले, कि दांत का कुछ पार्ट जो व्हाइट व्हाइट है वो ऊपर दिखता है, कुछ पार्ट दांत का अंदर है, मसूड़े के अंदर है। ऐसा है ना सबका? ऐसा तो नहीं है कि किसी का पूरा दांत ही बाहर है या पूरा अंदर है। चलिए मतलब सही है। आप देखिए है क्या कि जो हमारा दांत है उसको हम लोग तीन भाग में बांटते हैं। जो दांत का पार्ट मसूड़े से ऊपर जो हम लोग को दिखता है हमेशा, जैसे आपको दिख रहा है मेरा बत्तीसी दिख रहा होगा अभी, तो दांत का ऊपर का पार्ट जो हमको दिखता है इसको हम लोग कहते हैं क्राउन, यानी या फिर इसको हेड भी कहते हैं, माथा हो गया, ठीक है। जो दिख रहा है उसको हम लोग हेड कहते हैं। और जो दिख रहा है मतलब जो क्राउन है, क्राउन का कुछ पार्ट जो मसूड़े के अंदर जा रहा है उसी को हम लोग कहते हैं नेक। कैसे ये हमारा हेड है, हेड में आप देखो नेक छोटा सा पतला सा जो हमारे नीचे बॉडी से जुड़ रहा है, तो ऊपर का पार्ट जो मसूड़े के ऊपर है उसको कहते हैं क्राउन, और क्राउन का थोड़ा पार्ट जो मसूड़े के अंदर जा रहा है, जो कोना में यहाँ दिख रहा है, इसी को हम लोग कहते हैं क्या आपका नेक। और बाकी पार्ट जो हमारा मसूड़े के अंदर है उसको हम लोग कहते हैं रूट।
ठीक है, जो हमारा दांत है वो तीन पार्ट में बटा है। सबसे ऊपर जो बाहर से हमको दिखता है उसको कहते हैं हेड, और जो सबसे नीचे जो हमारे मसूड़े में चला गया उसको कहते हैं रूट, बाकी जो बीच में बचा उसको कहते हैं नेक। ठीक है, अब आप देखोगे कि जो दांत है उसके अं, अंदर भी एक खाली जगह होता है। ये जो आप देख रहे हो एक खाली जगह है, इसको हम लोग कहते हैं आपका पल्प कैविटी। जो हमारा दांत है उसके अंदर जो खाली जगह होता है उसको हम लोग कहते हैं पल्प कैविटी, जिसके अंदर आपका नर्व, तंत्रिका और ब्लड वेसल्स वगैरह आता है। जैसा कि आप इस फिगर में देख पा रहे हो कि नीचे से आया ऊपर गया है ये सब, मतलब जो ब्लड वेसल्स और तंत्रिका है वो कहाँ आता है, तो हमारा पल्प कैविटी में आता है। ठीक है, अब इसी पल्प कैविटी के बाहर एक पीला नुमा संरचना होता है जो थोड़ा हार्ड होता है उससे, उसको कहते हैं हम लोग डेंटिन। पल्प कैविटी के बाहर होता है डेंटिन और उसके बाहर होता है इनेमल। मतलब बेसिकली जो हमारा दांत है, ये ऊपर का जो हम लोग को अभी दिख रहा है, ऊपर का पार्ट जो एकदम व्हाइट व्हाइट दिख रहा है उसको हम लोग कहते हैं इनेमल। और ये जो है सबसे हार्ड है, क्योंकि आप दांत पे चेक करोगे कुछ भी खाने के लिए कितना भी कठोर दो वो तोड़ देगा। यानी जो इनेमल है वो सबसे हार्डेस्ट मटेरियल होता है। और ये इनेमल जो है वो कैल्शियम फॉस्फेट से आपका बना होता है। ठीक है, जो इनेमल है वो हमारा कैल्शियम फॉस्फेट से बना होता है। सबसे हार्ड इनेमल है, उससे कम हार्ड आपका डेंटिन है जो आपका पीला कलर का होता है। उसके अंदर आपका आपका पल्प कैविटी होता है जिसमें आपका ब्लड वेसल्स, नर्व वगैरह सब कुछ आता है। बेसिकली दांत का ये नॉर्मल सिंपल एनाटॉमी है। अब देखिए हम लोग आगे चलते हैं। दांत का प्रकार आप ही लोग बताइए, दांत कितने प्रकार के होते हैं? पहले तो ये बताइए, दांत कितने प्रकार के होते हैं? वो चार तो अलग अलग टाइप से दांत हो गए। बेसिकली जो दांत है उत्पन्न के आधार पे, मतलब इरप्शन के बेसिस पे हम लोग दांत को दो पार्ट में पहले बांटते हैं। दांत जो जन्मता है उसके आधार पे दो पार्ट में, प्राइमरी दांत या मिल्क टीथ और एक परमानेंट दांत। ठीक है। दांत बेसिकली दो भाग में पहले हम लोग बांटते हैं। एक दूध का दांत, याद होगा बचपन में हम लोग बोलते थे मेरा दूध वाला दांत टूट गया। उसके टूटने के बाद जो दांत आता है वो हमारा परमानेंट दांत होता है। अगर वो टूट गया तो फिर तो वो आएगा नहीं, फिर आप सर्जरी करा के नॉर्मल आर्टिफिशियल बनवा के डुप्लीकेट दांत लगवा सकते हैं। लेकिन अगर आपका परमानेंट वाला दांत टूट गया तो वो दोबारा वापस कभी भी आपका नहीं आएगा। ठीक है। तो एक हो गया हमारा मिल्क टीथ, उसको और भी टर्म है डेसिडुअस टीथ भी कहते हैं। अब देखिए जो हमारा दांत है, बेसिकली आपको चार प्रकार का जो आप लोग बोल रहे थे वो ये हमारा ये है कि दांत जो है वयस्क मनुष्य के अंदर चार प्रकार का पाया जाता है। पहला होता है इंसीजर, दूसरा कैनाइन, तीसरा प्रीमोलर, चौथा मोलर। फिर से देखिए, पहला इंसीजर, दूसरा कैनाइन, तीसरा प्रीमोलर, चौथा मोलर। अगर हिंदी पूछे तो इंसीजर को कहते हैं कृंतक। जो इंसीजर है उसको हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं? कृंतक। और कैनाइन को रदंतक। कृंतक, रदंतक और अग्र चवर्णक और चवर्णक। लेकिन हम लोग इंग्लिश में ही चलेंगे, ठीक है। इंसीजर को हिंदी मेनली आपका क्वेश्चन में मैक्सिमम टाइम आपको इंग्लिश में ही पूछा गया है, इसलिए कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। पहले कृंतक इंसीजर, हम अभी ट्रिक सब बताएँगे कि दांत भी कैसे याद करना है। अब देखिए जो दांत होता है हम लोग एक फॉर्मूला के रूप में लिखते हैं, उसको कहते हैं डेंटल फॉर्मूला। अब डेंटल फॉर्मूला कैसे लिखते हैं कि जैसे हमारा जबड़ा है, एक ऊपर का और एक नीचे का, तो अभी मान लेते हैं ये ऊपर का है क्योंकि तालू दिख रहा है, ऊपर का जबड़ा है। अब हम लोग क्या करेंगे कि इसको भी बीच से ऐसे बांटेंगे, यानी अपर जॉ में भी एक राइट और एक लेफ्ट, और लोअर में भी राइट और एक लेफ्ट, ठीक है। ट्रिक है कैसे याद करना है वो ही बता रहे हैं। एक जबड़ा लिए उसको बीच से भी ऐसे काटे, यानी ये बस ये आधा पार्ट आपका ली बताएँगे तो इसका आधा जो है उधर आधा इधर आएगा, फिर वैसे ही सेम नीचे आधा इधर आधा इधर, ठीक है। तो इसको हम लोग फॉर्मूला के रूप में लिखते हैं। तो हम पहले स्टार्ट करेंगे जो बच्चा होता है उससे, क्योंकि जब वो बच्चा पैदा हुआ तो कैसे याद करना है।
प्राइमरी टीथ डेंटल फॉर्मूला क्या होता है? तो जब बच्चा है, हम पैदा हुए तो सबसे पहले किसको दिखे, मम्मी या पापा, ये बताइए। जब हम पैदा हुए तो सबसे पहले किसको दिखे, मम्मी को देखे या पापा को देखे हैं, ये जल्दी बताइए। पैदा होने के बाद बच्चा सबसे पहले किसको देखता है? माँ को, यानी आई सी। मैंने देखा, आई सी किसको, तो मम्मी को। प्राइमरी टीथ यानी मिल्क टीथ बच्चा, बच्चों में होगा तो बच्चा किसको दिखेगा? आई सी मम्मी, आई सी एम। अब वही जब हम थोड़ा बड़े हो गए, मतलब बच्चा से जब जैसे जैसे बड़ा हुए तो मम्मी के बाद कौन दिखे हमको? पापा दिखे, तो आई सी पी एम। परमानेंट में क्या है? आई सी पी एम। और जो मिल्क टीथ है इसमें आई सी एम। क्लियर यहां तक? आई से हो गया इंसीजर, सी से कैनाइन, एम से मोलर, और इससे इंसीजर, कैनाइन, प्री मोलर और मोलर। क्या यहां तक क्लियर है कि कैसे याद करना है? प्राइमरी जो टीथ है यानी दूध का दांत, बच्चा सबसे पहले किसको देखता है? मां को, यानी ICM, IC mother, incisor, canine, molar. ठीक है, मां के बाद हम किसको देखेंगे? परमानेंट हो गया तो पापा को भी देख लिया, यानी ICPM, incisor, canine, pre molar, molar. ठीक है, अब देखिए क्या है, आप देखिए यहाँ पे हम जो फॉर्मूला लिख रहे हैं उसमें प्री मोलर का भी जगह लिख दे रहे हैं जिससे कि आप कंफ्यूज ना हो। अब देखिए जो डेंटल फॉर्मूला लिखते हैं तो अभी क्या है, इंसीजर सबसे आगे। अब आप नॉर्मल आप स्माइल दो थोड़ा सा तो आगे का दांत दिखता है, तो सबसे पहले इंसीजर दिखेगा। तो ये हो जाता है आपका डेंटल फॉर्मूला क्या कि जो इंसीजर है वो कितना है, दो, किधर, ऊपर वाले जबड़ा के एक साइड इंसीजर दो, उसके बाद कैनाइन कितना है एक, और मोलर कितना है दो, दो टू वन, टू वन और टू, दो सौ बारह। जो बच्चा है उसके लिए याद रखना है दो सौ बारह। आईसीएम जो छोटा बच्चा दूध का दांत है मम्मी को देखेगा, आईसीएम, आईसी मदर कितना, दो सौ बारह। ठीक है, और बाकी इधर आईसीपीएम मैंने पापा को देखा टू वन टू थ्री। अब इसको समझते हैं कि दो सौ बारह है क्या।
देखिए जैसे ये फोटो जो है ये एडल्ट का है, ठीक है। तो हम इसमें क्या कर रहे हैं कि जबड़े को बीच से भी, ऊपर का जबड़ा कोई बीच से हटाएं तो स्टार्टिंग जब बीच से आप हटाओगे तो स्टार्टिंग का, जैसे आप नॉर्मल दांत देखोगे बीच में हल्का सा चौड़ा रहता है, तो ये जो स्टार्टिंग का ये जो दांत दिख रहा है ये हो गया आपका इंसीजर। पहले हम एडल्ट चल रहे हैं फिर बच्चे में चलेंगे, ठीक है। एडल्ट में क्या है, जो बड़ा है आईसी पीएम, मैंने पापा मम्मी दोनों को देखा कितना बार, टू वन टू थ्री, ठीक है। तो आगे का ये जो दो है ये हो गया हमारा इंसीजर, इंसीजर। उसके बाद एक सिंगल दांत होता है जिसको हम लोग कहते हैं कैनाइन, ये हो गया हमारा कैनाइन। उसके बाद आपका दो दांत आता है जिसको हम लोग कहते हैं प्रीमोलर, और फिर तीन दांत होता है लास्ट में, वो होता है हमारा मोलर। अब देखिए क्या है, आईसीपीएम टू वन टू थ्री, इंसीजर कितना है दो, कैनाइन एक, प्रीमोलर दो और मोलर तीन। कहाँ है? ऊपर वाले जबड़े में भी आधा साइड। बस ये डेंटल फॉर्मूला कर ले फिर बाकी क्लास कल, ठीक है। तो आप ऊपर वाले जबड़े में आधा साइड है इंसीजर दो, तो उसका सेम आधा दूसरे साइड भी होगा, यानी जो इधर में है तो इधर भी तो सेम होगा, तो दो इंसीजर इधर, तो ये दो इंसीजर हो गया, फिर ये कैनाइन हो गया, ये दो प्री मोलर है, ये हो गया आपका मोलर। यानी आधा में चलेंगे। आईसीपीए मतलब ये ऊपर का भी या कोई एक जबड़ा का भी आधा, यानी इसमें गुना दो करेंगे, अगर दो से गुना करेंगे तो एक जबड़ा क्लियर होगा, ठीक है। आई सी पी एम इंसीजर ऊपर कितना दो, फिर कैनाइन एक, पी दो, मोलर तीन, ये हो गया एडल्ट में। अब बच्चों में क्या होता है कि वो पापा को तो देखते नहीं है, तो ये जो प्री मोलर दांत है, ये जो आपका प्री मोलर ये बच्चों में नहीं होता है, और मोलर में भी लास्ट का जो दांत होता है ये नहीं होता है, बस दो इंसीजर, एक कैनाइन और दो मोलर ये बच्चों में होता है। यानी बच्चों में कितना है दो सौ बारह ऊपर के एक साइड, तो नीचे में भी दो सौ बारह गुने दो अगर करें, यानी जो हमारा मुख है इतना साइड में बच्चों का पांच है, तो इधर पांच इधर पांच, पांच पांच दस, यानी बच्चों के ऊपर वाला जबड़ा में दस दांत, तो उसी प्रकार नीचे वाला जबड़ा में दस दांत, तो टोटल कितने दांत?
दस ऊपर दस नीचे, तो बच्चों के अंदर कितने दांत? बीस दांत। यानी ये हो गया आपका मिल्क टीथ। जो दूध का दांत है वो कितना हो गया? बीस टोटल दांत, दस ऊपर दस नीचे, इसको हम लोग कहते हैं मिल्क टीथ। फॉर्मूला क्या हो गया? आईसी मदर 212। ठीक है, 212 हमेशा याद रखना, मैं बार बार बोल रहा हूं, ये जो ट्रिक है बस ये आधा पार्ट होता है, एक जबड़े का भी आधा, तो उसको आपको गुना करना है। अगर पूछ दे कि जो इंसीजर है, इंसी, छोटे बच्चों में इंसीजर का संख्या ऊपर वाली जबड़ा में कुल कितनी होगी? जो इंसीजर दांत है उसका छोटे बच्चों में ऊपर की जबड़ों में कुल संख्या कितनी होगी, जल्दी बताइए। इंसीजर इन छोटे बच्चे चार, बिल्कुल सही। दो इधर बता रहे हैं, दो फॉर्मूला क्या है, टू और टू बता रहे हैं, तो टू इधर और टू इधर, यानी टोटल हो गए चार, मतलब ऊपर जबड़े में चार, नीचे फिर चार। उसी प्रकार कैनाइन पूछेगा तो एक इधर एक इधर दो, एक नीचे एक इधर नीचे, टोटल चार कैनाइन हो गए। मोलर फिर दो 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 आठ मोलर। अब उसी प्रकार सेम है आपका एडल्ट में। अब क्या होता है, दांत, चार दांत, चारों दांत का काम क्या है? पहला इंसीजर यानी कृंतक। कृंतक क्या है? अब कोई भी पास से गया, लड़का गया, लड़के के लिए लड़की गई या लड़की के लिए लड़के गया, अब स्माइल दिया कोई, थोड़ा स्माइल, तो कौन सा दांत दिखता है? आगे वाला, सबसे आगे कहीं दांत दिखता है। यानी जब भी जो इंसीजर है स्माइल कोई दिया, मतलब आगे का दांत दिखा सबसे पहले, यानी आई। तो हमेशा याद रखना कि जो स्माइल टीथ है, मुस्कुराने वाला दांत, वो कौन सा है? इंसीजर है। ठीक है, अब कोई काटता भी है तो वो भी आप देखना, कोई कितना भी कोई दांत काटेगा तो कहां से काटेगा? आगे से काटेगा। आप खुद के हाथ में काटो तो ये दांत ही आता है आगे का। मतलब जो इंसीजर है उसका काम क्या हो गया? एक तो स्माइल पास करना, दूसरा उसका काम हो गया कट करना। किसी भी चीज को काटना है तो हो गया ये इंसीजर का काम होता है। इसको इस, ऐसे कहते हैं ग्नोइंग ऑफ फूड। इंसीजर का फंक्शन होता है ग्नोइंग।
इंग्लिश टर्म नहीं भी है तो बेसिकली दांत में कुछ नहीं है, आप खुद से देखो, काटो। आगे का दांत का काम क्या है? काटना, यानी इंसीजर का काम है किसी भी चीज को काटना और स्माइल देना। और ये जो इंसीजर है ये आपका छेनी जैसा होता है सर, आकार इसका, ठीक है। अब जो हाथी होता है, हाथी का जो सूंड देखते हैं आप निकला हुआ रहता है, तो हाथी का जो सूंड है वो अपर इंसीजर का प्रकार होता है, यानी जो आगे वाला इंसीजर दांत है वो ही होता है, लेकिन जो ऊपरी जबड़ा होता है उसी का होता है प्रकार आपका हाथी का सूंड में इंसीजर। अब दूसरा, एक दांत क्लियर, हम स्माइल दे दिए, और स्माइल देने के बाद क्या करेंगे? केनाइन। केनाइन का काम क्या है? जो नॉनवेज खाते हैं आप देखोगे कि ऐसे पकड़ के चीर खींचते हैं, साइड से पकड़ के खींचते हैं, यानी किसी भी चीज को फाड़ना, खींचना, फाड़ने का काम किसका है? केनाइन का। यानी जो केनाइन है इसका काम क्या हो गया? टीयरिंग, फाड़ना। जो कार्निवोरस मांसाहारी ज, जंतु होते हैं उनके अंदर मेनली कैनाइन ज्यादा बड़ा होता है। आप देखोगे शेर वगैरह के साइड से एक ऐसे एक ऐसे दांत दोनों साइड से आया रहता है। तो इंसीजर का काम है काटना, कैनाइन का काम है फाड़ना। अब फाड़ने के बाद क्या है? भोजन अंदर गया, यानी जो प्री मोलर और मोलर है इसका बेसिकली काम क्या है? खाने को चबाना और उसको पीसना, च्यूइंग एंड ग्राइंड क्रशिंग। खाने को चबाना और उसको पीसना, ये काम किसका है? प्री मोलर और मोलर। नॉर्मल है। अब खाना हम फाड़ के चबाते कहाँ हैं? अंदर साइड से, तो चबाने का काम किसका हो गया? प्री मोलर और मोलर का। यहाँ तक क्लियर है? जल्दी से बताइए। ये जो चार प्रकार के दांत है, इंसीजर स्माइल में आना, काटना, केनाइन फाड़ना, प्री मोलर एंड मोलर चबाना और उसको पीसना, च्यूइंग एंड क्रशिंग। क्या यहाँ तक जो दांत है उसका क्या फंक्शन है वो क्लियर है? चलिए ठीक है। अब देखिए एक पॉइंट आता है हमारा भी, विजडम टीथ या टूथ, सब गाँव में मेनली सुने होंगे अकल चौवा, विजडम टूथ, अकल चौवा। देखिए जिनको दांत का क्लियर नहीं है, दांत देखिए चार प्रकार का था, incisor, canine, premolar, molar. Normal अपने आप को हाथ लीजिए, मुंह में लगाइए, आगे से नॉर्मल क्या आप काटते हैं, तो इंसीजर का काम क्या हो गया, काटना। जब आप नॉनवेज खाएंगे तो ऐसे खींचते हैं, फाड़ना, तो कैनाइन का काम हो गया फाड़ना। बाकी जो पीछे का दांत है उसका चबाना और पीसना, ठीक है। तो अभी हम लोग क्या चल रहे हैं, विजडम टीथ, अकल दंत, अकल चौवा। लोग गांव में बोलते होंगे अठारह साल के बाद आप देखते होंगे कि दर्द हुआ, लोग बोलते हैं अब थोड़ा अकल आना स्टार्ट हो गया। तो देखिए नॉर्मली रिलेटेड नहीं है कि अठारह साल दांत आ रहा मतलब अकल ही आ रहा है। बेसिकली माना यह जाता है कि अठारह साल के बाद लोग थोड़े एडल्ट हो जाते हैं, मैच्योर होने लगते हैं, इसलिए नाम बस रख दिया गया अकल चौवा आ रहा है, अकल आने लगा। तो ये जो होता है कब आता है, तो अठारह साल के बाद आता है, पहला पॉइंट। दूसरा, ये कौन सा दांत होता है, थर्ड मोलर। अब देखिए जो फिगर है आगे देखिए, हम आधा ही दिखाएंगे, ठीक है। आगे का ये क्या हो गया, इंसीजर, कैनाइन, प्री मोलर एक, प्री मोलर टू, मोलर कितना है बेस्क में, तीन, तो ये हो गया M one, molar one, molar two और ये मोलर थ्री। तो जो सबसे लास्ट का दांत होता है, तीसरे नंबर का जो मोलर है वो अठारह साल के बाद आता है, पहला पॉइंट। दूसरा, ये जो सबसे लास्ट में आता है इसी को हम लोग विजडम टीथ यानी अकल का दांत कहते हैं। तो इसका अगर संख्या पूछेगा तो कितना होगा जल्दी बताइए। जो अकल का दांत है यानी थर्ड मोलर है उसका टोटल संख्या कितना होगा? बिल्कुल सही, चार। कैसे? एक साइड में लास्ट में थर्ड मोलर, तो इधर भी एक, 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 दो, नीचे फिर एक, तीन, एक इधर चार, यानी जो टोटल विजडम टीथ होता है वो कितने हो गए, चार। अकल का दांत चार प्रकार का। कब आएगा? अठारह साल के बाद आएगा। और कौन सा दांत होता है? आखिरी मोलर होता है। आपको याद होगा, देखिए बच्चों में क्या बताया थे, दो सौ बारह, यानी मोलर कितना होता है, दो। अकल वाला दांत कब आता है? अठारह साल का, तो बच्चों में तो ये आएगा ही नहीं, तो खत्म कहानी, ठीक है। अब देखिए कुछ टर्म बस समझना है कि क्या होता है टर्म। जैसा कि नाम है देखिए मोनो पायोडोंट, मोनो यानी एक, बस आपको रटना नहीं है, एग्जाम में आएगा ऑटोमेटिक बनेगा। मोनो यानी एक, डाई यानी दो, ठीक है। फायोडोंट मतलब दांत आना, जो दांत एक बार आता है उसको कहते हैं मोनोफायोडोंट, जो दांत दो बार आता है उसको कहते हैं डाईफायोडोंट, ठीक है। मोनो यानी सिंगल, यानी single time eruption of teeth is known as monophyodont, और double eruption of teeth is known as diphyodont, मतलब जो दांत दो बार आता है। अब जो बच्चों के अंदर था 212 आईसीएम, ये क्या था? दूध का दांत, तो ये सब टूटेगा उसके बाद फिर से आएगा, तो ये सारे दांत क्या हो गए आपके? डाईफायोडोंट। उसके अलावा मोनोफायोडोंट में क्या हो जाएगा, कौन सा दांत? थर्ड मोलर, ये 18 साल के बाद बस एक ही बार आता है, वो टूट गया तो दोबारा फिर नहीं आएगा और वो वेस्ट होता है, उसको हटा देते हैं लोग बहुत सारे। जो, जो थर्ड मोलर है वो एक ही बार आता है, उसको वो हो गया आपका मोनोफायोडोंट। तो मोनो डाई क्लियर। अब देखिए एक है थीको और एक है हेट्रो। तो हेटेरोडोंट क्या होता है? हेटेरो यानी अलग अलग प्रकार का। जैसे जो हमारा दांत है, आप देखें चार प्रकार का था, इंसीजर, कनाइन, प्रीमोलर, मोलर, यानी अलग अलग टाइप का दांत है, चार प्रकार का। तो इसी को हम लोग हेटेरोडोंट कहते हैं, यानी अलग अलग प्रकार का दांत। और एक है थीकोडोंट, यानी जो हमारा दांत है, अब ये आप ये फिगर देखो, जो दांत होता है, आप देखो दांत टूटता है तो अंदर गड्ढा रहता है, सॉकेट, अंदर गड्ढे में हमारा दांत ऊपर से आकर के ऐसे फिक्स हो जाता है। तो जो हमारा अंदर गड्ढा होता है उसमें दांत जो फिक्स होता है उसी को हम लोग कहते हैं थीकोडोंट। थीकोडोंट यानी दांत जो है वो गड्ढे में फिक्स होना, उसको हम लोग थीकोडोंट कहते हैं। ये चार टर्म था, बस कुछ नहीं है। मोनो यानी एक, यानी जो दांत एक बार आता है उसको मोनोफायोडोंट कहेंगे, जो दांत दो बार आता है उसको डाई, हेटेरो यानी अलग अलग प्रकार का दांत, और एक हो गया आपका थीकोडोंट यानी गड्ढे में सेट हो जाना। आज का लास्ट टॉपिक बस समझते हैं, ठीक है। जैसे हमारा जो मुख है, मुख गुहा, इसके अंदर अभी हम लोग क्या देखें, मुंह पढ़ लिए, आपका जीभ हो गया, दांत हो गया, और जो हमारा मुख है उसके अंदर आपका सलाइवरी ग्लैंड यानी लार ग्रंथि पाया जाता है।
ठीक है, लार ग्रंथि क्या है, तीन उसका काम पहले सलाइवा यानी लार का उत्पादन करना। जो लार ग्रंथि है उसका काम क्या है, लार का उत्पादन। बस दो मिनट का है, आप समझ लीजिए, ठीक है। लार का उत्पादन करना, तो जो लार होता है उसके अंदर क्या होता है, जो अंठानवे से निन्यानवे परसेंट लगभग आपका पानी होता है। आपका देखते हो खाना है, लार जब टपकता है आप खुद देखते हो पानी होता है, लेकिन एक नॉर्मल पानी और लार थोड़ा गाढ़ा भी होता है, तो उसके अंदर और भी मिनरल मतलब आपका एलिमेंट पाया जाता है। उसके अलावा लार के अंदर हमारा एंजाइम प्रेजेंट होता है। जो हमारा लार है उसके अंदर एंजाइम होता है दो टाइप का, एक होता है लाइसोजाइम। लार के अंदर हमारा लाइसोजाइम एंजाइम होता है जिसका काम क्या है, जब हम बाहर से खाना खाते हैं तो बैक्टीरिया ये सब क्या है आपका भोजन पे है जो हमारे शरीर को हानि पहुंचाएगा। तो जब हम खाना खाते हैं मुख के अंदर तो लाइसोजाइम जो बैक्टीरिया वगैरह बाहर से आता है उसको मार देता है, ठीक है। और जो एंजाइम एक लाइसोजाइम हो गया, दूसरा आपका होता है सलाइवरी अमाइलेज। दूसरा एंजाइम जो होता है उसको कहते हैं हम लोग सलाइवरी अमाइलेज, या फिर उसी को हम लोग टाइलिन कहते हैं, लेकिन लिखते हैं पटाइलिन। बस दो मिनट और, ठीक है, बस ये लार ग्रंथि, बाकी पेट से कल से होगा, ठीक है। जो हमारा, आप इसको जल्दी जल्दी समझ लीजिए, जो सलाइवरी ग्लैंड यानी लार ग्रंथि, उसका काम क्या है, लार का उत्पादन करना। लार के अंदर अंठानवे से निन्यानवे परसेंट पानी होता है क्योंकि नॉर्मल आप देख रहे हैं। बाकी क्या है, उसके अंदर एंजाइम होता है, दो टाइप का एंजाइम होता है। एक आपका लाइसोजाइम जो बाहर से बैक्टीरिया आता है उसको मारता है, दूसरा आपका होता है सलाइवरी अमाइलेज जिसको हम लोग पटाइलिन भी कहते हैं, या बेसिकली पटाइलिन लिखते हैं लेकिन बोलना है टाइलिन। इसका काम क्या है, जो हमारे अंदर कार्बोहाइड्रेट है वो आपका स्टार्च के रूप में मेनली रहता है, उसको ये माल्टोज में तोड़ता है। जैसे जो रोटी वगैरह खाते हैं उसके अंदर कार्बोहाइड्रेट होता है, उसका जो पाचन है वो हमारे मुख से ही स्टार्ट हो जाता है। किसके द्वारा, तो टाइलिन या सलाइवरी एमाइलेज स्टार्च को माल्टोज में तोड़ता है। अप्रोक्स कार्बोहाइड्रेट का सत्तर प्रतिशत डाइजेशन हमारे मुख में ही हो जाता है, ठीक है। अब आप देखिए जो लार ग्रंथि है एक साइड का बता रहे हैं यानी दूसरे साइड भी होगा, सब जोड़े में होता है। तीन टाइप का लार ग्रंथि होता है, एक पैरोटिड, एक सब मैंडिबुलर, एक सब लिंगुअल। नाम क्या है? पैरोटिड, यानी जो पैरोटिड है वो हमारे कान के पास होता है। इस एरिया में जो है यहाँ पे एक लार ग्रंथि होता है, जैसा कि आप ये देख पा रहे हो, ये हो गया पैरोटिड। एक इधर है तो एक इधर भी होगा, टोटल हो गया दो। साइज आप देखो तो सबसे बड़ा पैरोटिड ग्रंथि सबसे बड़ा साइज में होता है और कान के पास होता है। कितना होता है? दो होता है। खत्म। फिर एक होता है सब मैंडिबुलर। अब सब मैंडिबुलर देख पा रहे हो कहाँ है? जबड़े के नीचे। सब मैंडिबुलर कहाँ होता है? तो ये हमारे जबड़े के नीचे होता है, ठीक है। और लगभग सत्तर से पचहत्तर परसेंट जो लार है वो आपका सब मैंडिबुलर के द्वारा ही बनता है। सत्तर से पचहत्तर परसेंट लार का निर्माण सब मैंडिबुलर के द्वारा होता है। ये भी कितना? दो। क्लियर। तीसरा सब लिंगुअल, जीभ को हम लोग लिंगुआ कहते हैं, तो जीभ के नीचे जो होता है उसको हम लोग कहते हैं सब लिंगुअल। ये सबसे छोटा साइज का होता है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा लार ग्रंथि। लार ग्रंथि क्या है? उसको लार का निर्माण करना। लार के अंदर अंठानवे से निन्यानवे परसेंट आपका पानी होता है, बाकी एंजाइम होता है। एंजाइम कितने टाइप के? दो टाइप का। लाइसोजाइम क्या करता है? बैक्टीरिया वगैरह को मारता है। दूसरा टाइलिन, वो क्या करता है? कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन करता है। कार्बोहाइड्रेट का अप्रोक्स सत्तर प्रतिशत डाइजेशन हमारे जो है मुख गुहा में ही स्टार्ट हो जाता है। फिर लार ग्रंथि तीन प्रकार के होते हैं। पैरोटिड जो कान के आपके पास में होता है, सबसे बड़ा होता है। सब मैंडिबुलर यानी जबड़े के नीचे होता है। सत्तर से पचहत्तर प्रतिशत लार का निर्माण सब मैंडिबुलर से होता है। और सब लिंगुअल जो जीभ के नीचे होता है, वो भी दो। यहाँ तक क्लियर है? जल्दी बताइए। कोई आज का क्लास हमारा यहीं तक है। यहाँ तक अगर क्लियर है जल्दी बताइए। देखिए जो वीडियो अपलोड है, जैसे अभी क्लास हुआ तो क्लास होने के बाद जब क्लास एंड हो जाता है तो वीडियो आपका मान के चलिए आधे एक घंटे के लिए आपका प्रोसेसिंग में रहता है। उसके बाद जो आपका वीडियो है, जब आप ऐप ओपन करते हैं तो ऐप में आप कोर्स में देखिएगा ऊपर लिखा रहता है ओवरव्यू, कंटेंट और लाइव क्लास। तो जब आप लाइव क्लास वाले सेक्शन में रहिए तो आज का क्लास आपको वहां पे मिल जाएगा। एक घंटे के बाद जब प्रोसेसिंग कंप्लीट होगा तो वीडियो आपको लाइव क्लास में मिल जाएगा। बाकी फिर होता क्या है, नेक्स्ट डे वहां से वीडियो आपका कंटेंट में वो अपलोड किया जाता है, ठीक है। और जहां तक पीडीएफ का था तो पीडीएफ का क्या है, देखिए हम इसमें अगर मेरे पास से जो पीडीएफ जाएगा, बेसिकली देखिए हम बता दें कि हम जो पीडीएफ देंगे किस टाइप से हम देने, अगर देंगे तो।
मेरा पीडीएफ शॉर्ट फॉर्म रहेगा बेसिकली, उसमें थोड़ा आपको मैं जैसे हम यहाँ मार्क किए, ये हो गया माउथ यानी मुख। अब इसमें ही हम करेंगे मुख गुहा के अंदर तीत, दांत, टंग और पैलेट। अब इसको कर देंगे हार्ड सॉफ्ट, और ये हो गया इव्यूला। टंग के अंदर फोटो बनाएँगे, स्वीट, बीटर, सॉर और साल्टी, ये हो गया, ठीक है। बाकी तीत तो बस डेंटल फॉर्मूला बच्चे के अंदर I C M two one two, I C P M two one two three, ये हो गया आपका क्या, माउथ आपका क्लियर। तो अगर आप इस फॉर्म से अगर खुद से पीडीएफ मतलब बनाएँगे तो आपका एक पेज के अंदर पूरा डाइजेस्टिव सिस्टम आता है। जैसे अब इसके अंदर ये आ गया क्या, इसोफेगस, आहार नाल, इसमें लिख देंगे क्या, पेरिस्टालसिस मूवमेंट। फिर आ गया हमारा, आ गया, आ गया क्या, पेट, इसके अंदर लिखेंगे आपका एचसीएल होता है, पेप्सिन होता है सारा। फिर छोटी याद सब धीरे धीरे ही आएगा। तो बेसिकली एक फॉर्म में हम शॉर्ट में बनाकर आपको पीडीएफ दे देंगे, बाकी उसमें एक्स्ट्रा पॉइंट जो ऐड करना है वो आप ऐड कर लीजिएगा, ठीक है। तो एक से डाइजेस्टिव सिस्टम जैसे कल कंप्लीट करेंगे तो इसका हम आपको एक, एक ही पेज में बनाकर परसों वो फिर अपलोड करवा देंगे, ठीक है। हाँ, क्लास के बाद वीडियो जो है आपका प्रोसेस वो खुद से ही जाता है, क्योंकि इतना लंबा टाइम हुआ तो उसको प्रोसेस होने के बाद वो अपलोड होता है। जो पीडीएफ लिख रही है टीम, एक्चुअली उनके ऊपर लोड थोड़ा ज्यादा हो गया अभी, बहुत सारे को जो पॉलिटी का क्लास का भी मेनली जो अभी बीपीएससी में, और इस वजह से लोड ज्यादा है तो वो उतना टाइम नहीं मिल पा रहा है अभी, थोड़ा टाइम लग रहा है उनको लिखने में। बाकी एक कोई थे जिनको कुछ हेल्प लेना था, तो आप ईमेल आईडी है Shiv C dot Shiv dot Chandra at the rate Gmail dot com. आप इस पे मुझे मेल कर दीजिएगा, जो भी इशू होगा फिर हम आपसे कांटेक्ट कर लेंगे। हाँ, अभी क्लासेस आपका दस पंद्रह दिन रेगुलर रहेगा। इसमें टारगेट हमारा ये रहेगा कि एनिमल फिजियोलॉजी खत्म हो जाए और मैक्सिमम टॉपिक एट्टी परसेंट सिलेबस हमारा टारगेट रहे कि अभी खत्म ही रहेगा। तो आज का क्लास हमारा यहीं तक है। चलिए ठीक है, धन्यवाद, गुड नाइट टू ऑल।